Hi and welcome to my channel ARK The Flavours of Life. आज मैं आपको अपने गार्डन के सिर्फ दो प्लांट से एक छोटा सा ट्रे अरेंजमेंट बनाकर दिखा रही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम एक शैलो ट्रे लेंगे और उसमें तार को जो है होल की सहायता से फिक्स कर देंगे, जैसे कि मैंने इस तरह से फिक्स किए हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि आप इनको फिक्स करें, आप इसको मिट्टी से भी दबा करके साइड में फिक्स कर सकते हैं, पर मैंने परमानेंट अरेंजमेंट किया है ताकि ये हिले डुल कर कहीं ना जाए। इस तरह से हम इसको होल करके इसमें फिक्स कर देंगे। तो ये कुछ इस तरह से दिखाई देगा। इस पॉट में मैंने वेल ड्रेन मिट्टी भर करके उसमें कुछ spider plant लगा दिए हैं और ये मेरे पास कुछ jade plant हैं जो कि मैंने पॉट में लगा रखे हैं। इनको मैं इस जो वायर है इसकी सहायता से लगाऊंगी। और ये मेरे पास कुछ पेबल्स, कलर पेबल हैं और ये धागा है और ये सीज़र मेरे पास है। तो ये प्लांट मैंने इसका jade plant पॉट से निकाल दिया है। अब मैं इसमें थोड़ी सी इसमें जगह बना करके वायर के जस्ट बगल में ही होल करके इस प्लांट को लगा दूंगी। तो देखिए ये मैंने लगा दिया है और लगाने के बाद मिट्टी को अच्छी तरह से दबा के इसकी जो ब्रांचेज है उसको मैं वायर के साथ साथ रोटेट करूंगी। तो ये आपके ऊपर है कि आप वायर के साथ साथ इसको रोटेट करते जाएं या फिर स्ट्रेट वायर के साथ साथ ही धागे को रोल करते हुए इसको बांधते जाएं। आप अपनी जैसे भी आपकी इच्छा है उसके अकॉर्डिंग आप इसको कर सकते हैं। jade plant या हम इसे एलिफेंट बुश प्लांट भी कहते हैं, एक ऐसा प्लांट है कि जिसको आप जैसी शेप देना चाहें वैसी शेप हम दे सकते हैं। जैसे जैसे ये बुशी होता जाता है, कई लोग इसको पीकॉक की शेप देते हैं, कई लोग बॉल की शेप में, कई लोग इसको बोनसाई के रूप में भी डेवलप करते हैं। तो अगर आपके पास ये प्लांट है तो आप इसको अपनी मन चाहे आकार में ट्रिम कर सकते हैं या शेप दे सकते हैं। तो इसी तरह से मैं दूसरी साइड भी इस प्लांट को लगा दूंगी और धागे की सहायता से बांध दूंगी। jade plant एक लो मेंटेनेंस प्लांट है, बिगनर्स भी इसको आसानी से लगा सकते हैं। बस आपको सिर्फ इसके वाटर रिक्वायरमेंट का ध्यान रखना है, ना तो इसमें एक्सेसिव वाटरिंग होनी चाहिए और ना लेस वाटरिंग होनी चाहिए। उसके अलावा आप इसको किसी भी वेल ड्रेन सॉइल में लगा दीजिए और ये बहुत कम देखभाल मांगता है। सकुलेंट वैरायटी का प्लांट है, आप इसको आसानी से लगा करके अपने गार्डन की शोभा को बढ़ा सकते हैं। तो इस तरह से देखिए मैंने दूसरी साइड का भी इसमें लगा दिया है और अब मैं इसको धागे की सहायता से बांध दूंगी ताकि ये निकल ना जाए। और फिर जो इसकी एक्स्ट्रा ब्रांचेज है उसको मैं सीजर की हेल्प से ट्रिम कर दूंगी। फर्टिलाइज़र रिक्वायरमेंट की बात करें तो साल में इसको दो बार फर्टिलाइज़र दें, उतना ही सफिशिएंट होता है। और जब हमने इसका पॉटिंग सॉइल बनाया तभी इसमें जो है लीफ कंपोस्ट या काउडंग कंपोस्ट मिक्स करके अच्छे से सैंड का पोर्शन जो है लगभग 40% रख के बाकी गार्डन सॉइल और ये जो कंपोस्ट है वो मिक्स करके इसमें लगा देना चाहिए। और इसको जो है बार बार जो है ये ज़्यादा डिमांडिंग, तो जैसे मैंने आपको बताया लीस्ट केयरिंग प्लांट है, डिमांडिंग भी नहीं है, तो हम इसको आसानी से ग्रो कर सकते हैं।
अब मैंने इसको धागे से बाँध दिया है तो उसके बाद अब इसकी ट्रिमिंग की बारी आती है। जो भी इसकी अनवांटेड ब्रांच आर्च से बाहर दिख रही है उसको मैं कटिंग कर दूँगी। कटिंग करने के बेनिफिट ये होते हैं कि कुछ टाइम बाद वहाँ से नई ब्रांचेज आने लगती है, जिससे कि कुछ टाइम बाद ये जो आर्च है वो और ज़्यादा घनी हमको दिखाई देगी। अभी तो ये पूरा ऊपर तक नहीं पहुँचा है, लेकिन कुछ समय के बाद ये पूरा जो है इस जो वायर है इसको कवर कर लेगी, तब ये बहुत ही खूबसूरत लगेगी। इसके बाद मैं इनको कुछ कलर्ड पत्थर येलो और ब्लू स्टोन्स मेरे पास है, उनसे मैं इसको डेकोरेट कर दूंगी। आजकल मार्केट में बहुत सारी गार्डन एक्सेसरीज अवेलेबल हैं, आप अपनी थीम के अकॉर्डिंग इसको पूरे अच्छी तरह से सजा सकते हैं। अभी तो मैंने इसको सबसे सिंपलेस्ट वे में इसको डेकोरेट किया है। आप इसमें हार्ट, पानी दिखा सकते हैं, डक्स स्विम करते हुए दिखा सकते हैं, छोटा सा ब्रिज बना सकते हैं। छोटी-छोटी एक्सेसरीज आजकल ऑनलाइन भी और मार्केट में भी अवेलेबल हैं। आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग जो भी आप थीम डेवलप करना चाहें इस छोटे से पॉट में, कंटेनर में, आप उस तरह से इसको डेवलप करके सजा सकते हैं। अभी तो मैंने इसको देखिए सिंपल वे में दो छोटे-छोटे नॉटी बेबीज़ मैंने इसमें रख दिए हैं। तो इस तरह से jade plant और spider plant की हेल्प से मैंने एक छोटा सा ट्रे गार्डन जो है वो बनाया है। आपको मेरा ये अरेंजमेंट कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इस तरह के ट्रे अरेंजमेंट आप jade plant के साथ, इंग्लिश आईवी प्लांट के साथ या कोई छोटी लीफ वाली प्लांट्स के साथ भी आप बना सकते हैं। ये आपकी चॉइस है कि आप कौन सा प्लांट सेलेक्ट करना चाहते हैं। इस वीडियो के लास्ट में मैंने एक जंगली क्लाइंबर जो है उसके साथ भी मैंने इसको ट्राई करके देखा है। अगर आप लास्ट तक वीडियो देखेंगे तो आपको ज़रूर वो दिखाई देगा कि मैंने किस तरह से एक जंगली जो क्रीपर है उसको भी इसमें लगाया है। आप अपना प्रीशियस टाइम निकाल करके मेरे वीडियोस को देखते हैं, उसके लिए मैं आपकी बहुत आभारी हूँ। Thanks for watching.